श्री भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज एक बार कलकत्ता के पास एक गाँव में भागवत कथा करने गए। जैसे ही प्रथम दिवस की कथा आरंभ हुई, एक विशाल नाग वहाँ पर आया। वह व्यासपीठ की ओर आगे बढ़ने लगा। सभी डरकर इधर उधर भागे और कुछ शिष्य डंडा लेकर नाग को मारने गए। तभी श्री वामन गोस्वामी ने उनको कहा कि तुम इसको मत मारो, इसको यहाँ आने दो। वह नाग व्यासपीठ से ऊपर आया और जहाँ भागवत की पोथी रखी थी उसके बगल में बैठ गया। श्री महाराज जी ने कथा कहना शुरू किया। जैसे ही कथा का विश्राम हुआ, वह नाग चला गया। दूसरे दिन ठीक कथा प्रारंभ के समय पुनः आकर बैठ गया। ऐसे उसने संपूर्ण भागवत कथा सात दिन सुनी। अंतिम दिन कथा के बाद एक वैष्णव पार्षद महाराज जी के सामने आया और बोला कि मैं वही नाग हूँ जिसने कथा सुनी। किसी पाप के कारण मैं सर्प योनि में चला गया था, पर पूर्व जन्म में मेरे माता पिता संतों की कथा में ले जाते थे और नाम जप करवाते थे। यद्यपि मैं मन से नाम जप नहीं करता था, माता पिता के कहने से जबरदस्ती करता था, पर आज मुझे समझ में आया है कि उसके प्रभाव से ही मुझे shrimadbhagwatkatha श्रवण करने का सौभाग्य मिला है। मैं इस योनि से मुक्त होकर भगवान के धाम को जा रहा हूँ। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नौ श्लोक इकतीस में भगवान कहते हैं, ना मे भक्ता प्रणश्यन्ति, अर्थात मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता है, यानी कभी भी पतन नहीं होता है। यदि भक्त से कोई अपराध बन भी जाए और उसके फलस्वरूप वह किसी अन्य योनि को प्राप्त हो जाए तो भगवान संतों के माध्यम से उसका उद्धार कर दिया करते।
इस सत्य घटना से हमें यह शिक्षा मिलती है कि भगवान के भक्तों का कभी भी पतन नहीं होता। हमारे द्वारा किए गए सत्कर्म, भगवत चर्चा कभी न कभी हमारे काम ही आती है। जय श्री कृष्ण।